वेलकम प्रूट जाइनल अर्वी फंटसे सेवन तूट सुड़ों में हम बात करने वाले NBA लिग का जो मैच होने वाला है चारलोस ओरनेस वसेश मियामे हीट्स के बीच में दोनो टिम में अगर कंपेरेशन करें तो में इट्स है पॉइंटेबल पर सेकंड पोजिशन उपर और पॉइंटेबल पर नाइंथ पोजिशन पर है चारलोस ओरनेस में इट्स रिसेंटली चार में से एकी मैच आपर हारी है और चारलोस ओरनेस की सेकंड साइड बात करो वो फिला इंजरी की चलते खेलने रहा है यही रिजन है के लास्ट माच आपर यह टीम हार कर आ रहे है और थोड़ा से इनकी बैंस टेंजर वी के ऐस कंपेर ट है पर चार्लोस ओनर्स अधर्वाइस इनका स्टार्टर राइनप बहुत स्ट्रॉंग है ओफेंसली और डिफेंस काफी ज़ाधा है हेवी टीम है, मिया में इस्ट बाकी कुछ इंज़ूर आपडेट्स भी जिनके तीम वारे में हम वीडियो में डिस्क्स करेंगे लिकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नेओ सब्सक्राइब करता करते हैना इस टिम के आपर स्टार्टिंग लाइनाइर पे थे आधि तरफ से आखराया से बात कुरू तो इस टिम के लिए आपर फिला ले लिडिंग स्कोरर है क्योंकि आपर जिमी बटलर 100% फिट नहीं यही रीजन है कि आशके मैच में भी इनके उपर गेम टाइम डिशिजिज़न है प्रोबेबिली खेल सकते है प्रोबेबिली नहीं भी खेल सकते है लेकिन रिसेंटली तिनों मैचस में इनके अगेस्टी गेम टाम डिशिजन है और वो हर तिनों मैचस से आपर के लिए लेकिन इंजूरी के चलती है इतना बेटर परफॉर्फॉर्मस इनके तरफ से आया ने मार्जिन वाला मैच हुआ तो आपर थोड़ा सा एफ़र्ट इनके तरफ से देखने को मिला था और एक टिक टाक परफार्मस इन्हों ने दिया था बाकि लावरी डिफेंसली प्लस आप और ओफेंसली असिस्ट से पॉइंट गार से कहलते हैं जो कि बॉल अनली का काम समलते है तो अससे भी आपको अच्छे खासे पॉइंट देंगे डंकन रॉबिंसन को रिसेंटली मैचस में टाइम मिल रहा है उसका रीजन मैंने बाता था हिरो यापर इस टीम के तरफ से खेलनी रहे जो कि बैक अप कार्ड खेलते थे मोशली आपर 30 ब्लस मिनेट खेलते थे और य लास्ट मैच के परफोर्मस की तरफ से अगर या से बात करू तो यापर जिमी बटलर ग्लोज मार्जिनाला मैच था तो यापर थोड़ा सा 14 के तरफ से एक्ष्टा लगा था लेकिन फिर भी फ्लाप परफोर्मस और रिसेंटली तीनों मैचस में कुछ खास करनी पाए और यह प्लेयर मोचली आपर अच्छा खासा का टाइम कहलता है और असिस भी इनके तरफ से थोड़े से कमाए आप इनसे बेस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं आज के मैच में अडिबयो के तरफ से आगर यहाँ से बात करो ओफेंसली काफी इंपोर्टन यह आपर यह प्लेयर है जिमी बटलर अपना 100% दे नहीं पा रहे तो यह पर यही रिजन एक आउड़ बॉय ओफेंसली काफी जादा एक्टिवेट है और काफी जादा शॉट्स भी आपको वैसे आटेम्ड करते हुँ देखेंगे पीजे टकर सबसे बेस्ट आपर डिफेंसली प्लेयर है 6.6 रिब अभी हिरो खेलने रहे तो यहाप पर इन दोनों प्लेयर का टाइम आपको अच्छा करा सा इनकी जिस होतो आज दिकांगा जो कि आप पर पॉइंसली आप पर सबसे जादा टाइम केलते हुँ दिखेंगे और उसके बाद माक्स टूस थ्री पॉइंटर शूटर है बैक अप सेंटर इनके तरफ से यहाप पर जहीं उनके उनके आपर रिगूलर बैक अप सेंटर कालते थे प्यांसे डेढमाउन वो फिलाल आउट है तो यही रिज़न है कि डेढमाउन के जगवा पर योगर्वस के लिए थे लास्ट मार्च आजया आपर बैक अप सेंटर और इनके बात करूँ सेकंड साइड चार्लोस ओनेर्स तो चार्लोस ओनेर्स की तरफ से इंजूरी की चलती भी इनकी कुछ आपर बड़े प्लेयर अवेलेबल है जैसे के हैवड, मागडिन और मार्टिन जो कि आपर खेलने लेकिन स्टार्टिंग लाइनप पे जो स्टार्टिंग लों प्लेयर की बात करूँ लोंज बॉल और फर्फोर्मस आता है एक इंप्लेयर है उसके बाद माइल ब्रीजेस ओफिंसली खापी ज़्यादा आक्टिव हो रहेते रॉजर्स वा थोड़ा सा आप ध्यान रख सकते हो त्री पांटर शूटर है इस टिम के तरफ से हर माइचस मे इन्होंने बेश्ट थे है पीजे बासंग टांग अधर बैंच प्लेयर करते तो वहाँ पर भी बेश्ट और अभी तो फिलालया पर स्टार्ट करें प्लम्ली एक ऐसा प्लेयर है आपको आनान आवरेज हर मैचस में पोईन देता रहेंगा चाहे हो रिबाउंड से हो या फि देक लेना 22 शॉट इन्होंने अटेम्ट के थे लोंजोबाल की सेकंड साइड अगर बात करू इन्होंने भी 22 शॉट आप्टेंप के थे और मायल ब्रीजेस की तरफ से भी आये थे 21 शॉट्स अटेम्ट थे तो आपर जो आपर ये ऑफेंस्वी प्लेयर ही ये काफी पर बैंच स्टेंथ फिलाल मुझे लग रहा है ऐस कंपूर्ट आपर मियामी और उबेर एक्सपेरियंस प्लेयर है उसका साथ आपने हैरल को देखा हूंगा इससे पहले या पर ये नईव प्लेयर आड़ हो चुग है इस टीम में और लास्ट माच के लिए थे और खेलते ही इनके तरफ से बेस्ट परफॉर्मस आथा वैसे टाइम भी इनको अच्छा खासा मिला था बैक किया गया था 12.7 बाउंट वासिस्ट 2 ब्लॉक और 1 स्टील की जलते बेस्ट परफॉर्मस इनके तरफ साथा अभी इनको लास्ट माच में टाइम बेस्ट मिल लेके रिजन ये ये बी एक है आपर मैक डेनिल्स जो के आपर क्यलते थे ऐसे प्लेयर फॉर्वर्वर्ड से वह फिलाल अनवेलिबल है जिनका 6 पॉइंट पर गेम और 1 असिस्ट पर गेम पर फॉर्फॉर्मस रहा है अभी तो उनके जगा पर इनको फॉर्वर्वर्ड से आपर टाइम दिय गाए यही रिजन है कि इनके तरफ से एक ठीक्टा परफोर्मस आहे फिलाल मैंक डेनियल्स आनाविल वले वासिंग टंग यापर स्टार्टिंग लाइनप में आरे उसिक सासाथ आपके पास एक कोई क्रेडिट से और आप्षिन्स आपको मिल जाएंगे थौर और उसिक इतने को भी मिलाए दोनों यहाँ पर बैंसे अर्मोस्ट सभी टाइम यहाँ पर खेले थी अगर यहाँ से बात करूँगा रिमेलों टीम तुझे आपर लेंजो बान मुझे फिलाल डिफॉल्ट फिक लगरे लावरी को पिक करूँगा यहाँ से इनसेट को रोईजर्स एक पिक फिलाल फिर से मुझे लगरे उबेर को ट्राइ करना है जी एल में रॉबिंसन आपके पास बेस्ट ओप्शन सावेले बेले इनसेट कर सकतो जीमी बटलर क्रेडिट मैनेज करने के लिए इन्हें में डॉप कर कर चले जा रहो अगर आपको उनको पिक करना है तो फिर आ पर फाइनल हो सकती जहाँ पर आपको अगर चेंजिस करना है तो विजने लोग पर कर सकतो माइल ब्रीजस को आप यहाँ पर लाउर की जगापर ले सकते हो जहाँ पर आपके पास क्रीटिश आविलबन रहेंगे फिलाल एक कॉम्बिनिशन मुझे एक ठीक्टा कॉम्बिनि चैसे लिते यहाँ पर चेंजिस के अगर यहाँ से बात करूं तो नोड़ लॉन्जोबल मुझे युनिवरसल यहाँ पर फिलाल मुझे लग रहें अभी आपर आप यहीप रूटेगी के साथ जाना चाहते हो तो भी आप यहाँ पर आप लॉन्जोबल को बना सकते हो अज पीपी यह options भी कापी हद्थे के आपर से भी mostly opponent यही combination की साथ मुझे लगता है आपके साथ आजाएंगी क्योंकि Miami it's defensively कापी जाधर strong है तो लुंजो बॉल के साथ mostly आपर जो अपोनेंट रहेंगे वो एज़े पीपी आएंगे और अब हैम Jimmy Butler को अपने टीम में पिक कर लेंगे और उन्हें SP और PP बनाएंगे तो Jimmy Butler पर भी थोड़ा सा आप त्यान रख सकते हो रिस्की पिक है वागी safe team यही है और जो कोई changes होंगे लाइनप में उसके according आपको final team मिल जाएंगे टेलिग्राम चैनल पर अगर कोई changes होए नहीं तो mostly यही मेरी final team रहने वाले है तो आप यह team सेव करकर रख सकते हो तो हो guys वीडियो पसंद आया होंगा उसका साथ आपने like और subscribe भी किया होंगा तो मिलते final team के साथ हमारे टेलिग्राम चैनल पर